अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है Mitochondria, जो कि MDCAT के लिहाज से देखेंगे बहुत आसान और बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ के लिहाज से है। सिंगुलर होगा तो माइटोकॉन्ड्रियन कहेंगे। माइटो का मतलब होता है थ्रेड, कॉन्ड्रियन का मतलब होता है ग्रैन्यूल्स। तो माइटो का मतलब धागा है और कॉन्ड्रियन का मतलब ग्रैन्यूल्स। दो स्ट्रक्चर आगे, थ्रेड लाइक होता है और ग्रैन्यूलर फॉर्म होता है। हम Mitochondria एक और भी नाम देते हैं, powerhouse of the cell कह लें, एटीपी मिल इन सेल कह लें, एटीपी बनाने वाली फैक्ट्री कह लें, सेल विद इन सेल कह लें, सेल फर्नेस कह लें, स्टोरेज बैटरीज कह लें, मोस्ट बिजी कह लें, मतलब स्टोरेज बैटरीज और मोस्ट बिजी रहने वाला है, and active organelle in cell कह लें, सेमी ऑटोनॉमस कह लें या सेल ऑर्गेनली कह लें। ये सारे जो नाम हैं एक ही ऑर्गेनली, उसका नाम क्या है? Mitochondria. मतलब कि एक ऐसा ऑर्गेनली जिसके इतने ज़्यादा नाम है, मतलब कि एक क्रिश है, ठीक है, जिसके इतने ज़्यादा नाम है। सेल्फ रेप्लिकेटिंग ऑर्गेनली है। नंबर साइज शेप के लिहाज से डायमीटर इसका 0.2 से लेके 1 माइक्रोमीटर है। लेंथ इसकी 4 से 1 माइक्रोमीटर है। थ्रेड और ग्रैन्यूल्स इसकी शेप है। और नंबर के लिहाज से नंबर ऑफ Mitochondria बेस करता है physiological activity of the cell. जो सबसे ज़्यादा एक्टिव सेल होते हैं उनमें Mitochondria ज़्यादा होता है, जैसे स्केलेटल मसल के सेल, क्योंकि वो मसल लगातार काम करते हैं, जो ज़्यादा काम करते हैं उनमें ज़्यादा पाया जाता है Mitochondria, क्योंकि उनको एटीपी की ज़्यादा ज़रूरत होती है। जितने भी Mitochondria होते हैं सेल के अंदर उनको कलेक्टिवली कॉन्ड्रियोम कहा जाता है, कॉन्ड्रियोम। और इस कॉन्ड्रियोम में देखा जाए तो ये आपके सामने कॉन्ड्रियोम है, एक कॉन्ड्री Mitochondria है। इसकी जो आउटर मेम्ब्रेन ये आपको नज़र आ रही है, ये इनर मेम्ब्रेन है, ये एक जो इनफोल्ड है ये क्रिस्टी है, इसके साथ लॉलीपॉप की तरह ये जो स्ट्रक्चर नज़र आ रही है ये एफ वन पार्टिकल है, ये राइबोसोम है, इसकी ये अपने क्या है DNA. Outer membrane smooth form होती है। जब आप आउटर मेम्ब्रेन को Mitochondria से निकाल देते हैं, माइनस कर देते हैं, तो मिटोप्लास्ट का नाम देते हैं इसको। मिटोप्लास्ट क्या है? Mitochondria जिसके पास आउटर मेम्ब्रेन नहीं है, ये आपने याद रखना है। इनर मेम्ब्रेन हमेशा इसकी इनफोल्डिंग फॉर्म में होती है और इसकी एक इनफोल्डिंग को नाम देते हैं क्रिस्टी। क्या कहते हैं? क्रिस्टी है। और ये वही जगह जहाँ पे electron transport chain takes place होती है, यहाँ पर चलती है। ये जो नॉब लाइक स्ट्रक्चर थे F one particle, knob like structure, उनको ऑक्सीसोम भी कहते हैं, एलिमेंट्री पार्टिकल भी कहते हैं, एफ वन पार्टिकल भी कहते हैं। तीन नाम बताए हैं, ऑक्सीसोम, एलिमेंट्री पार्टिकल और एफ वन पार्टिकल है। और जितनी भी एटीपी सिंथेसिस होती है वो होती है F one particle, F one particle के पास, क्योंकि इसके पास मौजूद होता है एटीपी सिंथेटेस जो सिंथेसिस करता है किसकी? एटीपी की। ये जो अंदर वाली खाली जगह जिसका नाम क्या है? मैट्रिक्स है, फ्लूइड फील्ड एरिया होता है। सेवेंटी एस वाला राइबोसोम इसके पास होता है, सर्कुलर डीएनए होता है, और इसी वजह से देखा जाए इसको सेल्फ रेप्लिकेटिंग ऑर्गेनली कहते हैं, क्योंकि इसके पास अपना डीएनए है और क्या है? राइबोसोम। मैट्रिक्स एक ऐसी जगह जहाँ पे क्रेब्स साइकिल, फैटी एसिड की मेटाबॉलिज्म, एरोबिक रेस्पिरेशन का प्रोसेस चल रहा है। ये जो भाईजान ऑर्गेनली है ना, ये जिसने सबसे पहले कहा था, ये बायोब्लास्ट का नाम दिया था, सेल ऑर्गेनली कहा था, वो अल्तमान ने कहा था 1890 को। और जिसने कहा था ये Mitochondria का नाम दे दो, माइटोकॉन्ड्रियन, ठीक है, ये एक नाम दिया, जिसने दिया उसका नाम सी बैंड, सी बेंडला, 1898 को इसने कहा था कि इसको माइटोकॉन्ड्रियन का नाम दे दिया जाए। ये Mitochondria का सबसे बड़ा रोल अगर देखा जाए ना तो फीमेल के एग के अंदर होता है, जो कि ओसाइट के अंदर जो यॉक की फॉर्मेशन है इसमें सबसे बड़ी जो मदद देता है वो Mitochondria देता है। इसको विटेलोजेनेसिस का प्रोसेस कहा जाता है। विटेलोजेनेसिस का मतलब यॉक की फॉर्मेशन होना ओसाइट के अंदर जो हेल्प आउट करता है उसका नाम क्या है, Mitochondria है। जज़ाकल्लाह खैर। और आप लोग कैसे हैं, कैसे बताएंगे, ठीक है, बता तो सकते नहीं ना, आप कौन सा वीडियो में आ रहे हैं, तो आप कमेंट कर सकते हैं। आप लोग कैसे हैं ये तो मुझे बताएं ज़रा। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़।